आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, निम्नलिखित की संरचना अंकित करें। पहला H3PO4, फिर H3PO3, H3PO2, H4P27, HPO3 का होल थ्राइस, ठीक है। चलिए देखते हैं, तो पहला वाला देख लेते हैं। तो हमें पता है फास्फोरस जो होता है 15 परमाणु क्रमांक दो कॉमा आठ कॉमा पाँच, बाहरी कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन, पाँच इलेक्ट्रॉन खर्च कर सकता है बंध बनाने में, ठीक है। यानी कि इसको तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना अष्टक पूर्ण करने के लिए। तो फास्फोरस कुछ इस तरह से पाँच इलेक्ट्रॉन खर्च करता है। यहाँ पर OH जुड़ा, यहाँ OH जुड़ा, ठीक है, दो बंद से ऑक्सीजन, ऑक्सीजन ने अपना मतलब अष्टक पूर्ण किया, दो इलेक्ट्रॉन का साझा करके अपना, तो यहाँ पर फिर OH। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि सबने अपना, ऑक्सीजन ने देखिए अपना अष्टक पूर्ण कर लिया। यहाँ ऑक्सीजन हाइड्रोजन से जुड़ा, एक बंद हाइड्रोजन से बना, एक बंद फास्फोरस से, दोनों बंद ऑक्सीजन बन गए। फिर हमारा है दूसरा H3PO3। तो H3PO3 में देखिए क्या होगा, H3PO3 तो आपको दिख रहा है एक ऑक्सीजन कम हो गया बस, फास्फोरस, एक यहाँ OH लगेगा, एक यहाँ OH लगेगा, ठीक है, यहाँ पर दो बंद ऑक्सीजन, यहाँ क्या हो जाएगा सिर्फ हाइड्रोजन, ठीक, एक ऑक्सीजन कम। फिर H3PO2 में एक और ऑक्सीजन कम हुआ, तो देखिए कैसे बनेगा हमारा, यहाँ फास्फोरस, फिर OH, फिर यहाँ पर हमारा ऑक्सीजन चल रहा है, ठीक है, और फिर यहाँ दो हाइड्रोजन, इस तरह से जुड़ गए, तो H3PO2 हो गया। फिर H4P2O7 है, तो इसको समझ लेते हैं चौथा वाला। तो H4P2O7 है, तो P2 है तो फास्फोरस के बीच में ऑक्सीजन इस तरह से लग जाएगा, तो ऑक्सीजन देखिए दो बंद फास्फोरस के बीच में मतलब आके बना लिया है, और फिर OH इस तरह से जुड़ जाएगा, देखिए OH इधर और इधर, फिर ऑक्सीजन, इससे दो बंद और इससे दो बंद ऑक्सीजन, और इससे OH और इससे हमारा OH। आपको यहाँ पर जब देख रहे होगे तो एक चीज़ समझ में आ रहा होगा, क्या समझ में आ रहा है कि किया क्या गया है, किया गया है H3PO4 बनाया गया दो, और वहां से फिर पानी निकाल दिया गया, मतलब H3PO4 कुछ इस तरह से है ना, देखिए OH फास्फोरस OH और फिर यहाँ पर यहाँ OH और फिर यहाँ दो बंद, ये हमारा बन गया H3PO4। और फिर अगर हम H3PO4 बनाएं कुछ इस तरह से, फास्फोरस, यहाँ OH और फिर यहाँ OH और फिर यहाँ पर दो बंद ऑक्सीजन। यहाँ से अगर आप जल निकाल दो H2O और फिर इसको जोड़ दो, यहाँ से जल निकाल दो तो H H four P two O seven बन जाएगा। ऑक्सीजन जुड़ गया डायरेक्ट फास्फोरस है, समझ गए? क्या निकालना सिर्फ H2O, क्या बन जाएगा H four P two O seven. अब हमारा HPO_3 का होल थ्राइस है, इसको समझते हैं। देखिए इसको किस तरह बनाएंगे, एक ट्राइमर है HPO_3 का, तो फास्फोरस और फिर यहाँ OH, फिर यहाँ पर ऑक्सीजन, यहाँ ऑक्सीजन, यहाँ पर ऑक्सीजन। तो ये HPO_3, HPO_3 कुछ इस तरह से रहता है, मतलब इस तरह से ऑक्सीजन जुड़ा करता है। अभी तो ये इस तरह से ऑक्सीजन जुड़ा, फिर यहाँ पर OH जुड़ेगा, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या होता है, फास्फोरस कुछ इस तरह से ऑक्सीजन और फिर यहाँ एक बंद OH और फिर यहाँ ऑक्सीजन, ठीक। तो ये HPO_3 हमारा बन गया, सॉरी HPO_3 का होल थ्राइस बन गया। HPO_3 का क्या बना, ट्राइमर बना है, तीन फास्फोरस है, ठीक है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।